हे एवरीवन, अक्सर हम रेस्टोरेंट जाते हैं और बड़े ही मज़े से बटर पनीर या फिर मलाई पनीर ऑर्डर करते हैं, क्योंकि ये वेजिटेरियन लोगों का यह फेवरेट रेसिपी होता है। तो आज मैं आपको बिल्कुल होटल जैसी बिना किसी तामझाम के कम से कम सामग्री में बटर पनीर बनाना बताऊंगी। तो फटाफट रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम दो टमाटर लिए, इसे रफली चॉप्ड करके ले लिया है और तीन से चार हरी दस से पंद्रह लहसुन की कलियां डाल लेते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने उसे स्किप किया है क्योंकि हमारे घर में अदरक नहीं पसंद करते। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो हम इसे थोड़ा साइड कर देते हैं और ग्रेवी में डालने के लिए हमने यहाँ पर बीस से पच्चीस काजू लिया था, इसे दस मिनट के लिए पानी में डालकर भीगने रख दिया था। पानी सहित हम इसे डालकर कवर कर लेते हैं और इसे भी ग्राइंड कर लेंगे। तो फटाफट चलते हैं, दोनों को ग्राइंड कर लेते हैं। तो ग्राइंड कर लिया है, ये काजू का और ये टमाटर का पेस्ट बिल्कुल तैयार है। तो अब हम एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। यहाँ पर आप बटर या फिर घी भी डाल सकते हैं। और ये ढाई सौ ग्राम पनीर है, इसे हमने मोटे स्लाइसेस में कट कर लिए हैं। इस पर थोड़ा सा यानी कि हाफ टी स्पून हल्दी और लाल मिर्च डालकर छिड़क लेते हैं और थोड़ा सा नमक भी डाल लिया हमने और इसे इस तरीके से टॉस कर देंगे ताकि जो पनीर है वह टूटे नहीं और यह अच्छे से सिक जाएगा। अगर आप ऐसे नहीं कर सकते हैं तो आप चम्मच से भी इसे पलट सकते हैं, यह बिल्कुल नहीं चिपकता है। और इस तरीके से देख सकते हैं कि यह जो पनीर है वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है, ये देखिए। तो ग्रेवी में खाने में यह बिल्कुल टेस्टी लगता है और होटल जैसा पनीर लगता है। तो हमने इसे थोड़ा सा टॉस कर लिया है और इसे अब एक प्लेट में निकाल लिए हैं। देख सकते हैं पनीर कितना सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसी पैन में थोड़ा सा और तेल ले लेते हैं, यानी कि दो चम्मच, हाफ टी स्पून जीरा डाल दें, दो तेज़पात के टुकड़े डाल दें, एक इंच दालचीनी के टुकड़े, एक बड़ी इलायची, दो से चार लौंग डाल दें और दो हरी इलायची डाल दें। भुनने के बाद दो प्याज बारीक कटा हुआ डाल दें और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक भून लें। जैसे ही यह गोल्डन हो जाए, हाफ चम्मच इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर मिक्स कर लें। इससे क्या होता है, ग्रेवी में एक अच्छा सा कलर आ जाता है। उसके बाद जो टमाटर पीस कर तैयार किया था उसे डाल देते हैं और काजू जो पीसा था उसे भी डाल देते हैं। दोनों एक साथ डाल दें, अच्छे से डालें और फिर हम इनको अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। इसे हम दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे, क्योंकि काजू जो है वह थोड़ा तरी में चिपकने लगता है, तो इसलिए इसे चलाते ही रहे और जब तक यह सेपरेट ना हो जाए तब तक हम इसे भूनेंगे। और यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच मलाई ली हूँ। यह बिल्कुल अमूल की फ्रेश क्रीम है, आप चाहें तो घर की जो ताज़ी मलाई होती है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए मसाला सेपरेट होने ही लगा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डालेंगे।
इसे इस तरीके से थोड़ा क्रश करके डाल दें। कस्तूरी मेथी से थोड़ा ग्रेवी में एक अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आ जाता है। लेकिन इसे हम अभी और दो मिनट लो फ्लेम पर भुनेंगे ताकि मसाले जितने अच्छे से भुनेंगे ग्रेवी में उतना ही ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो हम इसे अच्छे से भून लिए हैं। आप देख सकते हैं यह बिल्कुल सेपरेट हो गया है, कलर भी चेंज हो गया है और तेल भी बाहर दिखाई देने लगा है। तो यहाँ पर हम ग्रेवी के लिए पानी डालते हैं। पानी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जैसे ही इसमें उबाल आएगा हम पनीर डाल देंगे। तो अभी थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेते हैं और उबाल आने का इंतज़ार करते हैं। तो आप देख सकते हैं अच्छे से उबाल आ गया है। तो अब हम यहाँ पर सारे पनीर को अच्छे से डाल देते हैं। डालने के बाद इसे मिक्स कर लें और यह लगभग बनकर तैयार ही है। अब हम इसमें लास्ट में थोड़ा सा हरी धनिया पत्ती बारीक कटी हुई डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लास्ट में मेरा फेवरेट शुद्ध देसी घी दो चम्मच ज़रूर डालें। इसके जगह आप बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं घी ही डालती हूँ। और लास्ट में एक चम्मच फ्रेश क्रीम या फिर मलाई डाल दें और लीजिए आपका बटर या मलाई पनीर बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। अगर आप रेस्टोरेंट में बटर पनीर खाए होंगे तो यह देखने में बिल्कुल वैसा ही है और खाने में तो मत पूछिए, उससे भी ज़्यादा टेस्टी है, क्योंकि इसे हमने अच्छे से प्यार से घर में बनाया है। तो फटाफट आप भी अपने घरों में इसे बनाइए और खाइए और पूरी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और बिना किसी तामझाम की रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.